सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का madchem classes में। तो आज हम quantum chemistry को कंटिन्यू करेंगे और आज के लेक्चर में हम देखेंगे भाई कि जो हमें quantum chemistry पढ़नी है उसमें कौन कौन सी mathematics रिक्वायर्ड है। ओके, जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ, मेनली कुछ differentiation और Integration के रूल्स हमें यहाँ पे देखने हैं कैसे होता है, उसी का वहाँ पे आगे फ्रिक्वेंट रिक्वायरमेंट होगी, तो यहाँ पे भी हम देख लेते हैं, लेक्चर्स में भी मैं आपको बताऊंगा। ओके, तो आइए हम शुरू करते हैं। इसका आप नोट्स एक जगह बना लीजिएगा तो ये आपको हेल्प करेगा। तो आइए भाई शुरू करते हैं। तो यहाँ पे है mathematics involve in quantum chemistry और रिक्वायर्ड इन quantum chemistry, और यहाँ पे पहले हम differentiation के कुछ लॉज को यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। और वो differentiation के लॉज यहाँ पे जो है लिख रखे हैं, मैं आपको बारी बारी समझाता हूँ। देखिए भाई, यहाँ पे d by D x होता है differentiation. ओके, differentiation का मतलब क्या होता है कि आप किसी भी, कोई भी आपके पास अगर यूनिट है एक, तो उसको आप कित-, मतलब सबसे छोटे छोटे पार्ट्स में बांट दीजिए, इनफाइनाइटली छोटे छोटे पार्ट्स में बांट दीजिए, उसको बोलेंगे differentiation. ओके, तो यहाँ पे अगर आपके पास differentiation में यहाँ पे है भाई d बाई डी एक्स होगा, अगर आपको x के रिस्पेक्ट में differentiation करना है तो d बाई डी एक्स होगा, y के रिस्पेक्ट में करना है तो d अपॉन डी वाई होगा, z के रिस्पेक्ट में करना है तो d अपॉन डी जेड होगा। मतलब किस वेरिएबल के रिस्पेक्ट में आपको डिफरेंशिएट करना है वो नीचे होगा। और यहाँ पे ये ऑपरेटर है, ठीक है, ये ऑपरेटर है differentiation का, यहाँ पे आप फंक्शन लगाएंगे तो वो उसको डिफरेंशिएट करेगा। अगर यहाँ फंक्शन नहीं है तो इसका सिर्फ अकेले का कोई मतलब नहीं है, ये हम आगे भी देखेंगे। तो यहाँ पे अगर आपके पास x के रिस्पेक्ट में हम सारी differentiation देखेंगे, मतलब किसी एक वेरिएबल के टर्म में, तो यहाँ पे जो अगर हमारे पास कोई कांस्टेंट है, यहाँ c क्या है हमारे पास, ये हमारे पास कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट का अगर हम किसी वेरिएबल के रिस्पेक्ट में differentiation करेंगे तो वो क्या आएगा, जीरो आएगा। ओके, इसी के साथ क्या है कि अगर आपको वेरिएबल है यहाँ पे d बाई डी एक्स है, ठीक है, तो x का differentiation हमें करना है x के रिस्पेक्ट में, और x की पावर वन का, x की पावर वन का differentiation करेंगे x के रिस्पेक्ट में तो वो वन आएगा, ठीक है। इसके साथ ही क्या है कि अगर आपको कोई x की पावर n दे रखी है, ठीक है, x का कोई भी पावर है, उसका आपको x के रिस्पेक्ट में differentiation करना है, तो उसके लिए क्या रूल है भाई कि उसका differentiation क्या आएगा, n x n minus one आएगा। n x n minus one का मतलब क्या है, फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पे देखिए, जैसे मान लीजिए आपको दिया है x क्यूब का differentiation करो, तो ये x की पावर n है, n की वैल्यू क्या है यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे n की वैल्यू क्या है थ्री है, तो इसका differentiation करना है तो क्या होगा n x n minus one, तो n की वैल्यू थ्री है तो n लिख लीजिए, फिर x लिख दीजिए, फिर ऊपर n minus one, तो मतलब three minus one equal to two, तो यहाँ पे टू आ गया, थ्री एक्स स्क्वायर इसका differentiation होगा। ओके, इसी के साथ क्या है कि अगर हमारे पास, अगर हमारे पास कोई यहाँ पे मान लीजिए मैं d by d x differentiate करना और फंक्शन मेरे पास ए एक्स है, जहां पे a क्या है भाई, कोई कांस्टेंट है, a क्या है, कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट इस differentiation से क्या हो जाएगा, ये बाहर आ जाएगा। ओके, कांस्टेंट इस समय differentiation से बाहर आ जाएगा, और यहाँ पे हमें क्या करना है, d by D x यहाँ पे x का कर देना है, तो इसका differentiation हमारे पास a का आएगा, तो यहाँ पे इसकी वैल्यू हो जाएगी a हो जाएगी। तो अगर कोई भी आपके पास फंक्शन है x कंटेनिंग, उसमें अगर कोई कांस्टेंट लगा है तो वो कांस्टेंट बाहर आ जाएगा differentiation के, और सिर्फ जो x कंटेनिंग टर्म है उसका आप differentiation कर दीजिए। फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लीजिए यहाँ पे हमने लिख रखा है, यहाँ पे मैंने लिख रखा है कि भैया आप differentiation करिए किसका, 5x की पावर 4 का। ओके, 5x की पावर 4 का differentiation करिए, तो 5x की पावर 4 का differentiation क्या होगा, तो यहाँ पे भाई 5 को आप बाहर कर लीजिए, ठीक है, d बाई डी एक्स किसका कर दीजिए, x to the power 4 का। ओके, तो यहाँ पे 5 ऐसे ही है, <clears throat> इसका differentiation क्या होगा, इसका differentiation हो जाएगा 4x cube n x n minus one, तो ये कितना हो जाएगा 20x cube, इसका आंसर आ जाएगा। यहाँ पे भी है कि अगर कोई कांस्टेंट लगा x to the power n में तो a बाहर हो जाएगा और इसका differentiation n x n minus one हो जाएगा। ठीक है, तो ये बात हो गई, आपको समझ में आ गई है। आगे बढ़ते हैं, इसमें क्या है, आगे क्या है कि अगर हमारे पास <clears throat> अगर हमारे पास कोई ऐसा टर्म है जिसमें एक्सपोनेंशियल है, ओके, एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, e to the power x है, तो e to the power x सिर्फ अगर e to the power x है तो यहाँ पे इसका differentiation क्या हो जाएगा, e to the power x ही आएगा। Okay, e to the power x का differentiation e to the power x ही यहाँ पे आएगा। अगर आपके पास कुछ ऐसा फंक्शन है कि e to the power x है उसके साथ कोई कांस्टेंट लगा है, अगर e to the power x है उसके साथ कोई कांस्टेंट लगा है तो यहाँ पे x की तरह यहाँ पे कांस्टेंट को बाहर कर लीजिए और e to the power x का differentiation e to the power x ही यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है भाई, तो अगर मान लीजिए हमारे पास दे दिया है कि d बाई डी एक्स आप करिए minus e to the power x का करिए, ठीक है, minus e to the power x का, तो यहाँ पे माइनस जो है वो क्या है, कांस्टेंट है, माइनस वन वहाँ पे कांस्टेंट है, तो यहाँ पे आप इसको माइनस वन बाहर कर लोगे और यहाँ पे d अपॉन डी और इसका आंसर यहाँ पे माइनस वन बाहर कर लो और e to the power <coughs> sorry, ठीक है, तो यहाँ पे माइनस बाहर कर लो और ये e to the power x यहाँ पे आ जाएगा, तो इसका क्या हो जाएगा, minus e to the power x यहाँ पे हो जाएगा differentiation, मतलब माइनस वन यहाँ पे कांस्टेंट है उसको आप यहाँ पे बाहर कर लीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे अगर कोई भी कांस्टेंट है तो बाहर हो जाएगा। आगे देखिए, अगर आपको यहाँ पे दिया है भाई कि आप e to the power x square का differentiation करिए, e to the power क्या दिया है, ए एक्स स्क्वायर, ए क्या है यहाँ पे कांस्टेंट है। ओके, तो इस तरीके से क्या करना है, इस तरीके के फंक्शन में कि आपको जो भी एक्सपोनेंशियल टर्म है उसको आप लिख लीजिए। ठीक है, जो भी एक्सपोनेंशियल टर्म है यहाँ पे जो है उसको फंक्शन को आप ऐसे ही लिख लीजिए और साथ में क्या काम करिए, आप जो यहाँ पे e की पावर में है ए एक्स स्क्वायर उसका differentiation यहाँ पे कर दीजिए। ठीक है, फिर से मैं इसको समझाता हूं। अगर आपके पास कोई फंक्शन है e to the power a x square, okay, d upon d x या माइनस ए एक्स स्क्वायर है, तो यहाँ पे हमें क्या करना है इसके differentiation में, पहले इस टर्म को सीधा लिख लीजिए e to the power minus a x square लिख लीजिए और साथ ही differentiation किसका करिए, आप differentiation करिए जो ये टर्म है ऊपर पावर में जो टर्म है पूरे का माइनस ए एक्स स्क्वायर का differentiation कर दीजिए। तो ये हो जाएगा e to the power minus a x square तो है ही, इसका differentiation क्या आएगा, पहले तो इसका माइनस ए को बाहर कर लीजिए आप, कांस्टेंट है, और d upon d x x square का differentiation करिए। तो <clears throat> यहाँ पे क्या हो जाएगा, e to the power minus a x square, यहाँ पे हो जाएगा माइनस ए और इसका differentiation क्या हो जाएगा, टू एक्स आ जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, माइनस Two a x exponential minus a x square, ये इसका differentiation हो जाएगा। ठीक है भाई, तो इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि अगर कोई भी आपका एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, फंक्शन को ऐसे ही लिखिए और जो भी ऊपर पावर है उसका differentiation कर दीजिए तो हमारे पास आंसर आ जाएगा। फॉर एग्जांपल मान लीजिए आपको दे दिया है कि फोर ए एक्स स्क्वायर का differentiation करिए, तो फोर ए एक्स स्क्वायर में हमें क्या करना है कि भैया जो भी ये फंक्शन इसको आप डायरेक्ट लिख लीजिए, एक्सपोनेंशियल फंक्शन के लिए बात हो रही है, इसको आप बाहर लिख लीजिए और जो पावर में है ये टर्म फोर ए एक्स स्क्वायर इसका आप differentiation कर दीजिए। तो फोर ए एक्स स्क्वायर का differentiation करेंगे तो फोर एक्स तो बाहर, फोर ए बाहर हो जाएगा, कांस्टेंट है, एक्स स्क्वायर का differentiation करेंगे तो टू एक्स आएगा। तो यहाँ पे ओवरऑल हमारे पास ये इसका differentiation इस फंक्शन का हो गया है। ठीक है, तो ये भी इजी है एक्सपोनेंशियल वाला भी। आगे बढ़ते हैं। ठीक है भाई, आगे ये है कि अगर हमारे पास, अगर हमारे पास कोई भाई कैसा टर्म है, हमारे पास अगर साइन या कॉस का टर्म है, ओके, साइन या कॉस मतलब ट्रिग्नोमेट्रिक टर्म है, तो साइन का differentiation होता है कॉस एक्स, ठीक है, साइन एक्स है तो उसका differentiation होगा कॉस एक्स, और अगर कॉस एक्स है तो उसका एक्स के रिस्पेक्ट में differentiation क्या आएगा, माइनस साइन एक्स। तो यहाँ पे हम साइन भूल जाते हैं, तो आप ध्यान रखो कि साइन का differentiation कॉस होगा, साइन कॉस, और कॉस का करेंगे तो माइनस साइन एक्स आएगा। ठीक है भाई, तो साइन का कॉस एक्स और कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स हमारे पास differentiation आ जाएगा। अगर आपके पास कोई फंक्शन दिया है कि भैया साइन ए एक्स की वैल्यू बताइए, ठीक है, साइन ए एक्स है, इसका differentiation करिए, जहां पे ए क्या है, कांस्टेंट है, तो इसमें भी यही करना है, आप कांस्टेंट को बाहर कर दीजिए और साइन ए साइन और साइन वाले टर्म का आप differentiation करेंगे तो क्या आएगा, कॉस ए एक्स आएगा। कांस्टेंट को बाहर कर दीजिए और इसका differentiation हो जाएगा कॉस ए एक्स यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, इस तरीके से अगर आपके पास कॉस ए एक्स है, जहां पे ए क्या है डिफरेंस, मतलब ए क्या है हमारे पास कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट को बाहर कर लो और कॉस का differentiation माइनस साइन होगा, तो माइनस साइन ए एक्स यहाँ पे हो गया है। तो इसकी भी हमें जरूरत आगे पड़ेगी। ठीक है भाई, तो होप आप ये भी आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। हाँ, आगे है भाई कि अगर मान लीजिए अभी तक हमने जो फंक्शंस देखी वो क्या थी, वो सिर्फ एक ही उसमें वेरिएबल था, या तो हमने देखा था कि x की पावर n का differentiation कर रहे थे या फिर e to the power x का differentiation कर रहे थे। लेकिन यहाँ पे ये दो, जो दो फंक्शंस हैं आप इनको देखो, इसमें क्या है, x एक अलग से भी है और e to the power x भी है मेरे पास। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए आप, अगर आपके पास फंक्शन ये है x dot e to the power x, तो यहाँ पे एक्चुअली दो फंक्शंस है, सिर्फ एक फंक्शन नहीं है। पहला फंक्शन कौन सा है, ये x वाला है, दूसरा फंक्शन कौन सा है, ये e to the power x वाला है। तो यहाँ पे दो फंक्शंस का ये प्रोडक्ट है। ठीक है, तो इसका हमें differentiation करना है। तो इसका differentiation के लिए रूल जो होता है उसको क्या बोलते हैं, प्रोडक्ट रूल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, प्रोडक्ट रूल बोलते हैं। तो इसका क्या, ये कैसे होगा, तो देखिएगा यहाँ पे अगर आपके पास मान लीजिए आप d बाई डी एक्स कर रहे हैं, ठीक है, और यहाँ पे कोई आपके पास f1 है, ये भी x का फंक्शन है, और फंक्शन f2 है, ये भी x का फंक्शन है, तो इसका differentiation कैसे होगा देखिएगा।
इसके लिए क्या है, इसका रूल आप देख लीजिए। सबसे पहले क्या करना है, आपको पहले फंक्शन को बाहर रख लेना है, पहले फंक्शन को बाहर रख लो आप, ठीक है, और differentiation करो किसका, दूसरे फंक्शन का, ओके, प्लस फिर आप क्या काम करो, आप दूसरे फंक्शन को एक बार बाहर कर दो एफ टू एक्स और differentiation करो किसका, पहले फंक्शन का, ठीक है भाई। अगर प्रोडक्ट है दो फंक्शंस का, x containing फंक्शन, फंक्शंस का, और आपको x के रिस्पेक्ट में differentiation करना है, तो पहला जो फंक्शन है x कंटेनिंग उसको बाहर कर लो और differentiation कर दो दूसरे फंक्शन का, ओके, प्लस दूसरे फंक्शन को बाहर कर दो और differentiation कर दो पहले फंक्शन का। यह है प्रोडक्ट रूल। तो हमारे पास ऊपर क्या था भाई, हमारे पास ऊपर क्या था, हमारे पास जो ऊपर फंक्शन था वो कुछ ऐसा था कि मान लीजिए d अपॉन डी एक्स और x into e to the power x। तो यहाँ पे इसको मैं x को फंक्शन वन मान लेता हूँ, इसको मैं फंक्शन टू मान लेता हूँ। इसके differentiation में क्या करना है मुझे, पहले फंक्शन को बाहर निकालना है, तो मैंने x को एक बार बाहर निकाल लिया और differentiation किसका कर दिया, e to the power x का differentiation कर दिया है। दूसरी बार में क्या करना है, प्लस करिए, दूसरे फंक्शन को बाहर रखिए, e to the power x को बाहर रखिए और d बाई डी एक्स इसका कर दीजिए, x का कर दीजिए। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x और e, e to the power x का differentiation क्या होता है, e to the power x ही आता है, plus e to the power x यहाँ बाहर है और d by d x upon d x क्या हो जाएगा, ये वन यहाँ पे हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, x e to the power x plus e to the power x, ये इसका differentiation आ जाएगा। ठीक है भाई, इस तरीके से होगा, ये प्रोडक्ट रूल लगेगा। बाकी एक और फंक्शन ये देखिए, इसको देखिए, ये फंक्शन है भाई कि यहाँ पे x स्क्वायर है, ओके, x स्क्वायर है और e to the power a x square है, इसका differentiation हमें करना है। तो यहाँ पे भी ये दो फंक्शंस का प्रोडक्ट है, दो x कंटेनिंग फंक्शंस है, तो ये इसको मैं फंक्शन वन मान लूं, इसको मैं फंक्शन टू मान लेता हूं। तो यहाँ पे इसका differentiation मैं कैसे करूंगा, तो यहाँ पे भाई सिंपल सा प्रोडक्ट रूल में क्या होता है, आप पहले फंक्शन को बाहर निकाल लीजिए एक्स स्क्वायर, differentiation कर दीजिए किसका, दूसरे फंक्शन का ए एक्स स्क्वायर का, प्लस दूसरे फंक्शन को, sorry e to the power a x square, दूसरा फंक्शन हो गया, इसका डिफरेंशिएट कर दीजिए, प्लस एक बार दूसरे फंक्शन को बाहर कर लीजिए और, और differentiation किससे किसका कर दीजिए, d by d x x square का differentiation कर दीजिए। तो यहाँ पे भाई हमारे पास एक्स स्क्वायर बाहर है, इसका differentiation क्या आएगा, इसके differentiation में क्या करना है हमें, पहले यहाँ पे हमें इसके मतलब e to the power x को बाहर रखना है, e to the power वाले टर्म को बाहर रखना है और differentiation किसका कर देना है, d by d x a x square का, ओके, इसका differentiation का रूल हम जान चुके हैं। प्लस यहाँ पे e to the power a x square है और एक्स स्क्वायर का differentiation क्या आएगा, क्या आएगा, तो यहाँ पे n x n minus one लगाना है, तो ये differentiation कितना हो जाएगा, टू एक्स यहाँ पे हो जाएगा।
ठीक है भाई, तो देखिएगा यहाँ पे, यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा x square e to the power a x square, इसका differentiation क्या आएगा, इसका ए बाहर आ जाएगा और एक्स स्क्वायर का differentiation टू एक्स हो जाएगा। ठीक है, टू ए एक्स यहाँ पे हो जाएगा इसका differentiation, two a x plus यहाँ पे two x exponential a x square यहाँ पे आ जाएगा। ओके, बाकी यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हम फाइनल लिख देते हैं, तो ये हो जाएगा two a x cube exponential a x square plus two x exponential a x square, यहाँ पे ये इसका ओवरऑल differentiation इस फंक्शन का आएगा। तो इस तरीके से प्रोडक्ट रूल लगता है, पहले फंक्शन को एक बार बाहर करिए, दूसरे फंक्शन का differentiation करिए, दोनों का प्रोडक्ट प्लस दूसरे फंक्शन को बाहर करिए, पहले फंक्शन का differentiation करिए और उसका प्रोडक्ट और दोनों को ऐड कर दीजिए। ठीक है भाई, होप आपको ये भी समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं हम कुछ, ठीक है। तो आगे देखिए, आपको हम आगे हमें थोड़ा सा trigonometric फंक्शन के बारे में थोड़ा जानना है, मेनली साइन और कॉस के, ठीक है, और उनकी वैल्यूज के लिए, क्योंकि वो आगे हमारे जो भी हम पार्टिकल इन बॉक्स ये सब प्रॉब्लम करेंगे तो वहां पे हमारे लिए काम देगा। तो देखिए भाई, हमें एक टर्म आएगा हमारे पास साइन, साइन स्क्वायर थीटा आएगा, कॉस स्क्वायर एक्स आएगा, मतलब sine square x cos square x या sine square theta cos square theta आएगा हमारे पास। ओके, तो यहाँ पे जहां पे साइन स्क्वायर थीटा आएगा तो देखिएगा यहाँ पे स्क्वायर टर्म है, स्क्वायर टर्म में हम डील ना करते हुए हम उसके पावर वन पे डील करेंगे। और उसके लिए क्या है कि साइन स्क्वायर थीटा को मैं लिख सकता हूं one minus cos two theta upon two, ये trigonometric रूल है, ट्रिग्नोमेट्री से आएगा। Sine square theta equal to one minus cos two theta by two, और यहाँ पे कॉस स्क्वायर थीटा है तो one plus cos theta by two. यहाँ पे सिर्फ साइन का चेंज है, sine square theta equal to one minus cos two theta upon two और कॉस स्क्वायर थीटा बराबर one plus cos two theta upon two. यहाँ पे क्या अगर हमारे पास कोई फंक्शन आता है जो साइन और कॉस का प्रोडक्ट है, मतलब अगर आपके पास कोई ऐसा है sine x into cos x, okay, तो यहाँ पे क्या भाई, अगर मान लीजिए आपको इसका differentiation भी बोल दे करने को कि भाई आप इसका differentiation करिए d अपॉन डी एक्स, इसका differentiation करिए, तो ये दो फंक्शन है भाई, ये साइन भी एक्स कंटेनिंग फंक्शन है, कॉस भी एक्स, एक्स कंटेनिंग फंक्शन है, एक फंक्शन ये हो गया, दूसरा फंक्शन ये हो गया। लेकिन ट्रिग्नोमेट्री हमें अलाउ करता है कि मैं इसको एक सिंगल फंक्शन में चेंज करूं, और यहाँ पे हमें साइन थीटा और कॉस थीटा की वैल्यू किसको क्या लिख सकते हैं हम, sine two theta upon two लिख सकते हैं। Okay, sine two theta upon two लिख सकते हैं, क्यों? क्योंकि अगर हमारे पास साइन टू एक्स है तो ये क्या होता है, ये होता है sine x plus cos x, two sine x plus cos x. तो <clears throat> यहाँ पे हम देख सकते हैं, तो यहीं से साइन टू थीटा आ जाएगा, यहाँ इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये टर्म आ जाएगा। ओके, तो यहाँ से स्क्वायर को या फिर साइन और कॉस के प्रोडक्ट को हम सिर्फ एक साइन या कॉस में चेंज कर सकते हैं, इसका हमें आगे यूज करना पड़ेगा। ओके, होप आपको समझ में आ रहा होगा। ये फंक्शंस आप एक मतलब नोट कर लेंगे जगह तो काम देगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे बाकी अगर साइन और कॉस की वैल्यूज की बात की जाए कि साइन और कॉस की वैल्यूज क्या होती है डिफरेंट एंगल्स के लिए, ओके। तो साइन के लिए देखिए आप साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है, साइन थर्टी की वैल्यू क्या होगी वन अपॉइंट टू होती है, साइन फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू क्या होती है, ये जीरो डिग्री है, thirty degree, forty five degree, sixty degree और नाइनटी डिग्री। तो साइन फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू होगी one upon root two, sine sixty degree की वैल्यू होगी रूट थ्री बाई टू और साइन नाइनटी की वैल्यू वन होती है। कॉस में क्या करना है, हमें कॉस में सिर्फ इस ऑर्डर को रिवर्स कर देना है। यहाँ पे देखिए साइन जीरो की वैल्यू क्या है, जीरो है, और कॉस जीरो की वैल्यू क्या होती है भाई, कॉस जीरो की वैल्यू वन होती है। कॉस जीरो की वैल्यू क्या होती है यहाँ पे वन होती है, ओके। तो कॉस जीरो की वैल्यू वन, साइन जीरो की वैल्यू जीरो, फिर कॉस थर्टी डिग्री की value root three by two होती है, ठीक है। कॉस फोर्टी फाइव की वैल्यू क्या होती है, वन अपॉन रूट टू होती है। कॉस सिक्सटी की वैल्यू वन अपॉन टू होती है और कॉस नाइनटी की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। तो यहाँ पे देखिए आप सीधा इस सीक्वेंस को पलट दीजिए, एक root three by two, one upon root two, one upon two और जीरो, ओके। तो साइन और कॉस में नाइनटी तक की वैल्यूज के लिए ये वैल्यूज आती हैं, ये आपको पता होगा। बाकी अगर मैं बात करूं ग्राफ्स की, ग्राफ्स की अगर मैं बात करूं कि साइन का ग्राफ कैसे चलता है, तो हमारे पास अगर यहाँ पे साइन थीटा का ग्राफ है, अगर हमारे पास साइन थीटा का ग्राफ है तो साइन कुछ वेव जो है, जो साइन, साइन का फंक्शन होगा वो कुछ ऐसे चलता है, ठीक है, ऐसे चलता है पीरियोडिक, ओके, साइनसॉइडल फंक्शन ऐसे चलता है। तो साइन की वैल्यूज यहाँ पे देखिए, यहाँ पे वैल्यू जो है साइन थीटा की यहाँ पे माइनस वन होगी और यहाँ पे क्या होगी, यहाँ पे प्लस वन होगी, ओके। तो ये वैल्यू है, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या है, ये वन है, ये प्लस वन है यहाँ पे, और यहाँ पे ये जो है क्या है, ये माइनस वन है, ये माइनस वन वैल्यू है, नीचे नहीं है, जहां पे ग्राफ का एम्पलीट्यूड है वहीं पे होगा। तो देखिएगा यहाँ पे देखिए साइन के लिए मैंने अभी आपको पीछे बताया था साइन जीरो की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। साइन जीरो की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। तो अगर इधर मेरे पास ये थीटा एंगल की वैल्यू है तो देखिएगा यहाँ पे अगर साइन हमारे पास जीरो है तो उसकी वैल्यू यहाँ ग्राफ में जीरो है, ठीक है। Sine pi by two, sine pi by two मतलब साइन नाइनटी, तो साइन नाइनटी की वैल्यू क्या थी, वन थी, ओके। तो पाई बाई टू की वैल्यू वन होगी। फिर अगर पाई आएगा, ठीक है, पाई की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। फिर थ्री पाई बाई टू की वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस वन, ये हमारे पास माइनस वन हो जाएगी। साइन टू पाई की वैल्यू फिर zero, sine five by two की वैल्यू क्या हो जाएगी, प्लस वन हो जाएगी। फिर साइन थ्री पाई की वैल्यू जीरो और sine seven pi by two की वैल्यू फिर क्या हो जाएगी, माइनस वन हो जाएगी। तो इस तरीके से चलता रहेगा माइनस वन और प्लस वन के बीच में, क्योंकि साइन की वैल्यू माइनस वन और प्लस वन के बीच में ही आती है, ओके। तो साइन जीरो की value zero, pi by two, pi, three pi by two, two pi, five pi by two, three pi और सेवन पाई बाई टू। तो यहां से निष्कर्ष क्या निकलता है इस ग्राफ से कि अगर हमारे पास साइन है, अगर हमारे पास साइन फंक्शन है, साइन फंक्शन और, और हमारे पास जो एंगल की वैल्यूज हैं वो कुछ ऐसी हैं, three pi by two, seven pi by two, मतलब थ्री पाई बाई टू से शुरू हो और उसमें फोर ऐड करते जाइए, तो three pi by two, seven by seven pi by two और इलेवन पाई बाई टू, ठीक है। तो देखिएगा यहाँ पे, यहाँ पे थ्री पाई बाई टू यहाँ पे है, सेवन पाई बाई टू यहाँ पे है, <coughs> तो अगला इलेवन पाई बाई टू भी नीचे ही आएगा और यहाँ पे वैल्यूज क्या है, ये माइनस वन है। तो साइन की अगर three pi by two, seven pi by two, eleven pi by two है तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास, माइनस वन आएगी। ओके, और हमारे पास क्या है कि साइन, यहाँ पे हमारे पास कि sine zero, sine pi, sine two pi, sine three pi. Okay, तो देखिएगा यहाँ पे फंक्शन में देखिए आप, फंक्शन में देखिए आप यहाँ पे sine zero, pi, two pi, three pi, four pi, आगे फाइव पाई, सिक्स पाई। ओके, तो साइन पाई जो है उसका कोई भी अगर इंटीग्रल हो, one pi, two pi, three pi, four pi, six pi, seven pi, जो भी हो, कुल मिला के अगर हमारे पास साइन एन पाई है तो उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। या अगर आप ग्राफ याद रखोगे कि साइन की वैल्यू जो है जीरो से शुरू होती है, ठीक है, और एक और माइनस एक के बीच में जाती है, तो यहाँ पे ये सारी वैल्यूज आपको याद रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Okay, sine G, sine n pi की वैल्यू जीरो के, चाहे वो जीरो हो, पाई हो, टू पाई हो, थ्री पाई हो, सबकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ओके, यहाँ पे आगे देखिए, यहाँ पे देखिएगा कि साइन अगर पाई बाई टू है, फाइव पाई बाई टू है, नाइन पाई बाई टू है, यहाँ पे थ्री पाई बाई टू से शुरू था और उसमें फोर ऐड करते जाना था, और यहाँ पे साइन पाई बाई टू से इसमें फोर ऐड करते जाना है, तो sine pi by two, five pi by two, nine pi by two, इन सब के लिए वैल्यूज क्या आएंगी, एक आएगी। ठीक है भाई, तो कुल मिला के सब ग्राफ की ही, ग्राफ का ही खेल है कि अगर हमारे पास three pi by two, seven pi by two, eleven pi by two है तो वो नीचे आएगा, ठीक है, नेगेटिव में वैल्यू आएगी माइनस वन, और मेरे पास pi by two, five pi by two, आगे नाइन पाई बाई टू और आगे थर्टीन पाई बाई टू, ये सब होगा, तो इसकी वैल्यूज क्या होंगी हमारे पास, प्लस वन होंगी। ओके, तो ये साइन के ग्राफ की बात थी, इसको आप ध्यान रखिएगा। आगे अगर आ जाऊं मैं कॉस की वैल्यूज ग्राफ के थ्रू, तो देखिए हमें पता है कि कॉस जीरो की वैल्यू जो होती है, कॉस जीरो की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। ओके, और कॉस नाइनटी की वैल्यू क्या होती है, वो होती है जीरो होती है। ओके, तो कॉस की वैल्यू कहां से शुरू होती है, वन से शुरू होती है। साइन जीरो से शुरू था, कॉस वन से ही शुरू होता है, क्योंकि कॉस जीरो की वैल्यू वन ही होती है। तो कॉस वन से शुरू होगा, ऐसे कुछ इसका भी ग्राफ होगा पीरियोडिक। ओके, तो यहाँ पे हम देखेंगे कॉस जीरो की वैल्यू क्या है, कॉस जीरो की वैल्यू प्लस वन है, यहाँ पे पाई बाई टू मतलब नाइनटी डिग्री, पाई बाई टू मतलब नाइनटी डिग्री, पाई की वैल्यू वन एटी होती है, तो यहाँ पे पाई बाई टू की वैल्यू नाइनटी डिग्री, नाइनटी पे जीरो है। फिर यहाँ पे पाई पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे ये माइनस वन हो जाएगा, थ्री पाई बाई टू पे जीरो हो जाएगा, फिर टू पाई पे यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा, फिर यहाँ फाइव बाई टू पे क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, थ्री पाई बाई टू पे फिर वहां पे माइनस वन हो जाएगा, सेवन पाई बाई टू पे फिर जीरो हो जाएगा। तो डिफरेंस साइन और कॉस में क्या है कि वो वैल्यू जीरो से शुरू होती है, ओके, और ये क्या है भाई, ये प्लस वन से शुरू होती है। और एक साइकिल, एक साइकिल कहां से, यहां से यहां तक, मतलब एक शुरू हुआ और एक खत्म हुआ, यहां तक की वैल्यूज कितनी होंगी, 360 डिग्री। यहां से यहां तक का पीरियड क्या कहलाएगा, 360 डिग्री या फिर 2 पाई कहलाएगा। ओके, तो इस तरीके से वेव्स मतलब चलेंगी, ये वेव मोशन भी है।
तो यहाँ पे इस ग्राफ से हमें क्या निष्कर्ष मिला कि अगर हमारे पास भाई कॉस की वैल्यूज यहाँ पे कुछ ऐसी हैं कि जीरो है, टू पाई है, फोर पाई है, सिक्स पाई है, जीरो से शुरू हो और इवन में हो पाई की वैल्यूज, मतलब कॉस जीरो, टू पाई, आगे फोर पाई, आगे सिक्स पाई आएगा, तो ये सब किधर है भाई, पॉजिटिव साइड है, पॉजिटिव वन होगी इसकी वैल्यू। और बाकी अगर हमारे पास कॉस पाई थ्री पाई अगर ऑड में है, ठीक है, cos pi three pi five pi seven pi, तो उनके लिए वैल्यूज क्या होंगी, माइनस वन होंगी। या जनरल रूल क्या है कि अगर कॉस एन पाई है मेरे पास, ठीक है, और एन क्या है, इवन है, मतलब जीरो टू फोर सिक्स, तो इसकी वैल्यूज क्या होंगी, प्लस वन होंगी। और अगर कॉस एन पाई है और एन क्या है मेरे पास ऑड है, तो उसकी वैल्यूज क्या होंगी, माइनस वन होंगी। ओके, आगे आ जाइए। और बाकी हमारे पास जो भी वैल्यूज हैं पाई बाई टू, तो पाई जी, तो यहाँ पे देखिए पाई बाई टू, यहाँ पे three pi by two, five pi by two, seven pi by two, nine pi by two, इस तरीके से अगर पाई बाई टू की वैल्यूज है मेरे पास, तो और ये क्या है भाई, ये ऑड में है, ठीक है, ऑड में है, मतलब वन थ्री फाइव सेवन नाइन, तो इस तरीके से उनकी वैल्यूज क्या हो जाएंगी, जीरो हो जाएंगी। तो ये सारा ग्राफ का ही खेल है, बस डिफरेंस क्या है, साइन का ग्राफ जीरो से शुरू होता है, कॉस का ग्राफ वन से शुरू होता है। तो ये भी आप ध्यान रखोगे पक्के से, मैं ऐसी उम्मीद करता हूं। आगे आते हैं हम, ट्रिग्नोमेट्री तो हमने देख ली, आगे हम आते हैं Integration के रूल्स पे। ओके, Integration बहुत इंपॉर्टेंट है, differentiation तो हम कहीं कहीं ऑपरेटर्स में करेंगे मेनली, ठीक है, लेकिन Integration तो सब में हमारे लिए काम आएगा, चाहे हम पार्टिकल इन अ बॉक्स पढ़ें, ओके, चाहे हम हार्मोनिक ऑसिलेटर पढ़ें, चाहे हम रिजिड रोटर पढ़ें, चाहे हम हाइड्रोजन एटम पढ़ें, आगे हमारे लिए Integration ही काम आएगा। तो Integration के आपको रूल्स को ध्यान रखना है। ओके, differentiation और Integration में क्या भाई फर्क होता है? Differentiation Integration में ये फर्क होता है कि differentiation किसी भी चीज को इनफाइनाइट पार्ट्स में ब्रेक कर देता है, ओके, और Integration क्या करेगा, एक सर्टेन रेंज में जो भी यूनिट्स होंगी इनफाइनाइट, जो छोटी यूनिट्स होंगी सबको ऐड कर देगा। ओके, Integration का ये साइन है, और यहाँ पे जिस वेरिएबल के लिए हमें इंटीग्रेट करना है तो ये dx होता है, ठीक है, ये स्मॉल चेंज, और यहाँ पे फंक्शन होगा हमारा x कंटेनिंग, और यहाँ पे इस तरीके से Integration को हम दिखाते हैं, ये साइन फिर फंक्शन फिर यहाँ पे dx लगा होगा। ओके, तो यहाँ पे अगर मेरे पास मान लीजिए कुछ नहीं दिया है अंदर, ये Integration का साइन है, सिर्फ मेरे पास dx दिया है, तो सिर्फ dx दिया है तो इसका क्या मतलब है, कोई फंक्शन तो यहाँ पे है नहीं, तो फंक्शन यहाँ पे क्या है, सिर्फ वन है, वन है फंक्शन, तो इसका Integration क्या आता है मेरे पास, x आएगा। अगर सिर्फ वन है, वन इंटू डी एक्स है, या फिर सिर्फ dx है, तो इसका Integration क्या आएगा मेरे पास, x आएगा। इस तरीके से अगर मान लीजिए आपको कोई थीटा के लिए इंटीग्रेट करवा दे डी थीटा, तो यहाँ पे थीटा कंटेनिंग कोई फंक्शन नहीं है, तो मतलब क्या है वहां पे कांस्टेंट है सिर्फ एक, और वो कांस्टेंट की वैल्यू क्या है, एक है, डी थीटा, तो यहाँ पे क्या इसका आंसर आ जाएगा, इसका आंसर आएगा थीटा।
ठीक है, आपको कोई फंक्शन दे दे यहाँ पे भैया, ठीक है डी फाई, यहाँ पे आपको फंक्शन दे दे डी फाई और आपको बोले कि भैया फाई के रिस्पेक्ट में इसको इंटीग्रेट करना है, तो यहाँ पे कोई और फंक्शन नहीं दिया तो यहाँ पे वन रहेगा, तो इसका क्या आ जाएगा Integration हमारे पास फाई आ जाएगा। अगर आपको कोई Integration दे दे भैया, ठीक है, यहाँ पे डी आप कॉस थीटा के रिस्पेक्ट में आपको इंटीग्रेट करना है, तो यहाँ पे वेरिएबल क्या था, यहाँ पे थीटा था, यहाँ पे फाई था, यहाँ पे एक्स था, यहाँ पे वेरिएबल ही हमारा कॉस थीटा है, कॉस थीटा के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करना है। ओके, तो यहाँ पे ये तो हमारे पास इसके रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करना है, लेकिन कॉस कंटेनिंग कोई फंक्शन है नहीं और यहाँ पे हमारे पास सिर्फ वन है, तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, कॉस थीटा ही हो जाएगी। ओके, तो अगर आपको सिर्फ Integration के लिए सिर्फ एक है, यहाँ पे कोई फंक्शन नहीं है, तो वहां पे जो भी डी वाला टर्म होगा वही वैल्यू आपके पास आ जाएगी। ठीक है भाई, ये तो सिंपल रूल था पहला वाला, dx की x आएगी, d theta की थीटा आएगी और d phi का फाई हमारे पास आएगा। बाकी है अगर आपके पास कोई x contain, मतलब अगर सिर्फ आपको dx दिया हो, ठीक है, dx दिया हो किसमें, आपको ये dx दिया है, इंटीग्रेट करिए और आपको लिमिट दे दे, ठीक है, अगर आपको लिमिट नहीं दिया है मतलब वो पूरे स्पेस में आपसे इंटीग्रेट करवा रहा है, पूरे वन डायमेंशन में, और लिमिट अगर आपको दे दे कि आपको चलिए dx की dx का आपको Integration करना है और टू और थ्री के बीच में, ठीक है, dx का Integration करना है टू और थ्री के बीच में, तो ये मेरे पास लिमिट्स हैं, ये लोअर लिमिट है, ये अपर लिमिट है, इसका Integration क्या आएगा, इसका Integration x आएगा dx का, आप x लिखिए और यहाँ पे आप लिमिट्स लिखिए टू और थ्री। तो इसको लिए, इसके लिए क्या करते हैं कि x की वैल्यू पहले वाले अपर लिमिट पे, तो अपर लिमिट पे वैल्यू क्या होगी, थ्री होगी, माइनस लोअर लिमिट पे, तो ये क्या हो जाएगा मेरे पास वन, इसकी वैल्यू आएगी। तो पहले आपको जो फंक्शन दिया उसको आप इंटीग्रेट कर लीजिए, dx का x आएगा और लिमिट्स इसमें भी लगा दीजिए टू और थ्री, तो पहली वैल्यू रखिए x के लिए अपर लिमिट की वैल्यू माइनस x के लिए लोअर लिमिट की वैल्यू, जो आंसर आएगा वो हमारे पास सही होगा। ठीक है भाई, ऐसे ही अगर आपको मान लीजिए d theta दे दिया और कुछ नहीं दिया है जीरो से पाई के लिए, तो इसको आप कैसे इंटीग्रेट करोगे, d theta का Integration थीटा आएगा, आप लिमिट्स लगा दो जीरो से पाई के लिए, तो पहले पाई के लिए अपर लिमिट की वैल्यू माइनस लोअर लिमिट की वैल्यू, यहाँ पे जीरो है ये, तो ये क्या हो जाएगा पाई हमारे पास आंसर हो जाएगा। इस तरीके से अगर मान लीजिए आपको डी फाई दे देता है, जीरो से टू पाई के लिए कोई फंक्शन नहीं देता है, इसका आप Integration करिए इस लिमिट्स के भी दिन, तो यहाँ पे आप डी फाई का Integration आपके पास फाई आ जाएगा और यहाँ पे लिमिट्स आप रखिए जीरो और टू पाई, तो पहले upper limit two pi minus lower limit zero, तो इसका आंसर आ जाएगा टू पाई हमारे पास आ जाएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। अगर x की पावर n का अब मुझे Integration करना है, पहले हमने differentiation किया, अब अगर x की पावर n का Integration करना है तो इसके लिए क्या रूल है कि भैया इसके लिए रूल है कि आप अगर x to the power n का Integration करना है तो x to the power n plus one divided by n plus one, मतलब x की पावर n plus one और इससे डिवाइड करना है आपको n plus one से। जैसे कैसे, अगर आपको एग्जांपल दे दिया कि भैया x cube dx है, Integration है, कोई लिमिट यहाँ पे आपको नहीं दिया है, तो इसके लिए आप क्या करोगे, x की पावर क्यूब के लिए, x की पावर क्यूब अगर आपको Integration करना है Integration करना इंटू डी एक्स, तो आपको क्या करना है, x to the power n plus one रखना है और divided by n plus one रखना है। तो ये x to the power three plus one हो जाएगा और डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा, थ्री प्लस वन बराबर x to the power four upon four यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है, तो x to the power n है तो x n plus one divided by n plus one यहाँ पे ये हो जाएगा। तो यहाँ पे अगर x cube आपके पास है तो x के पावर फोर अपॉन फोर आएगा। अगर आपको यही Integration आपको लिमिट्स में दे दे कि भैया ठीक है टू और थ्री के बीच Integration करना है x square into d x का, तो इसका मुझे क्या करना है, इसका पहले आप एक्स स्क्वायर का इंटू डी एक्स का आप Integration कर लीजिए। तो एक्स स्क्वायर का क्या होगा, x to the power n plus one मतलब x to the power three divided by n plus one मतलब थ्री, और लिमिट्स लगा दीजिए टू और थ्री। तो अब क्या करना है आपको, इसी फंक्शन में x की वैल्यू को आपको क्या रखना है, थ्री रखना है। यहाँ पे माइनस नहीं है भाई, ये बाई थ्री है यहाँ पे। और इसी फंक्शन में आपको x की वैल्यू को थ्री रखना है, तो x की वैल्यू को थ्री रखेंगे मतलब अपर लिमिट को क्या आएगा, एक्स स्क्वायर, ओ सो यहाँ पे हाँ ठीक है, यहाँ पे एक्स क्यूब है, यहाँ पे सॉरी ये एक्स क्यूब है, तो यहाँ पे इसका क्या आंसर आएगा, पहले तो थ्री का cube divided by three minus lower limit, lower limit है टू, तो x की power sorry two to the power three divided by three यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है भाई, तो यहाँ पे x cube मतलब x की वैल्यू थ्री रखिए, थ्री का क्यूब, फिर टू रखिए, टू का क्यूब और डिवाइडेड बाई थ्री, तो यहाँ पे कांस्टेंट है ही। तो इसका आंसर आप सॉल्व कर लोगे, इसका आंसर क्या आ जाएगा हमारे पास, ये हो जाएगा थ्री थ्री जा तीन थ्री का नौ तीन सत्ताईस upon three minus eight upon three, तो यहाँ पे आप करोगे तो नाइनटीन अपॉन थ्री इसका आंसर आ जाएगा। ओके, तो इस तरीके से आप विद इन लिमिट्स भी कर सकते हैं इसका Integration. आगे बढ़ते हैं, अगर आपको कोई साइन कंटेनिंग फंक्शन दिया है, ओके साइन कंटेनिंग फंक्शन दिया है, तो देखिएगा वहां पे हमने differentiation में क्या देखा था, d upon d x sine x क्या होता है, ये होता है कॉस एक्स, लेकिन इसका Integration करेंगे तो साइन चेंज हो जाएगा, साइन का Integration कॉस एक्स आएगा लेकिन माइनस के साथ आएगा। ठीक है, तो साइन का differentiation कॉस एक्स होगा और साइन का Integration माइनस कॉस एक्स होगा। ओके, इसी तरीके से अगर आपके पास कॉस एक्स है तो कॉस एक्स का Integration साइन एक्स आएगा, लेकिन differentiation क्या आएगा, माइनस साइन एक्स आएगा। ओके, तो ये Integration और differentiation के बीच में जो साइन का डिफरेंस है इसको आप ध्यान रखिएगा। ओके, तो अगर ये sine x into d x है तो इसका Integration क्या आएगा, माइनस कॉस एक्स आएगा, लेकिन अगर आपको यही लिमिट्स में दे दे जीरो इंटू पाई के बीच में साइन एक्स का आप Integration करिए, तो हमें क्या करना है, साइन एक्स का Integration कर लीजिए आप, माइनस कॉस एक्स आएगा, और यहाँ पे हमें क्या करना है, लिमिट्स जीरो टू पाई रख देनी है। फिर आप इस फंक्शन में माइनस कॉस एक्स है तो यहाँ पे एक्स की जगह आप पाई रखिए पहले, फिर माइनस करिए किसमें, फंक्शन पूरा माइनस कॉस जीरो। ओके, तो यहाँ पे minus cos pi, cos pi के लिए वैल्यू हम ग्राफ में देखेंगे तो क्या आएगा, कॉस पाई की वैल्यू हमारे पास आएगी माइनस वन, तो माइनस पहले लगा तो ये प्लस वन हो जाएगा। यहाँ पे भी कॉस जीरो की वैल्यू क्या होती है, वन होती है, कॉस जीरो बराबर क्या होता है, वन होता है, तो यहाँ पे आ जाएगा वन मतलब माइनस वन और माइनस माइनस प्लस, यहाँ पे प्लस वन, तो इसका आंसर मेरे पास क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। इस तरीके से कॉस एक्स का हम साइन एक्स होगा Integration, और इसको आप विद इन लिमिट्स भी कर सकते हो। ठीक है, तो Integration वाले टर्म्स का ये था Integration. आगे बढ़ते हैं हम, आगे बढ़ते हैं।
आगे क्या है हमारे पास, आगे हमारे पास काफी कुछ है, इधर भी है क्या, नहीं, ठीक है। तो इधर देखिए, इधर देखिए, अगर आपको Integration बोले किसका भाई, साइन ए एक्स का, ओके, साइन मतलब साइन एक्स है लेकिन उसके पहले कोई कांस्टेंट लगा है, तो उसमें क्या करना है आपको, ए को नीचे रख देना है, ठीक है, जो कांस्टेंट है उसको नीचे रख देना है और साइन वाले टर्म का Integration क्या आएगा, माइनस कॉस ए एक्स, उसको लिख देना है। इसी तरीके से अगर कॉस ए एक्स है तो आपको कांस्टेंट को नीचे रख देना है उसके मतलब डिनोमिनेटर में, और साइन और कॉस वाले टर्म का Integration क्या आएगा, साइन ए एक्स आएगा, तो वो यहाँ पे आ जाएगा। Differentiation में कांस्टेंट क्या होता था, मल्टीप्लाई होता था, Integration में क्या होगा, वो डिवीजन में आ जाएगा। ओके, ये आप ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ूं मैं, अगर अगर मैं आगे बढ़ूं और आगे हमारे पास क्या है, साइन स्क्वायर ए एक्स, अगर आपको साइन के स्क्वायर का फंक्शन दे दिया, ओके, और उसको बोला इंटीग्रेट करने के लिए, तो मैंने अभी आपको ट्रिग्नोमेट्री में रूल बताया था कि भैया अगर हमारे पास साइन का कोई स्क्वायर है तो स्क्वायर में हम क्यों डील करें, क्यों एक पावर हम फालतू में बढ़ाएँ और वो कॉम्प्लिकेटेड करें क्वेश्चन, क्वेश्चन को। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, इसको साइन स्क्वायर वाले टर्म को मैं कॉस वाले में कन्वर्ट कर सकता हूँ। मैंने अभी आपको बताया था कि भैया यहाँ पे अगर साइन स्क्वायर एक्स है तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा one minus cos two x divided by two हो जाएगा। तो यही काम मैंने किया यहाँ पे, साइन स्क्वायर को one minus cos two a x upon two में डिवाइड कर दिया है। ओके, अब इसका हमें Integration करना है, तो यहाँ पे इस फंक्शन में देखिए वन बाई टू क्या है, कांस्टेंट है, वन बाई टू को आप बाहर कर लीजिए, ठीक है, और ये क्या बचा हमारे पास, one minus cos two a x बचा है। ओके, इसका हमें Integration करना है, तो यहाँ पे इसको आप Integration को ब्रेक कर सकते हैं, वन इंटू डी एक्स कर दीजिए minus cos two x into d x कर दीजिए, तो वन एक्स का क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, और माइनस कॉस का क्या हो जाएगा मेरे पास Integration, कॉस का Integration साइन होता है, तो यहाँ पे साइन टू एक्स करिए, लेकिन यहाँ पे कांस्टेंट है टू ए, तो कांस्टेंट को आप डिनोमिनेटर में रख दीजिए, और ये मेरे पास Integration इसका आ गया, ये Integration मेरे पास आ गया। या फिर यहाँ पे भी वन बाई टू रहेगा ना, यहाँ पे वन बाई टू पूरा है, तो अगर यहाँ पे सॉरी यहाँ पे वन बाई टू कॉमन है तो वन बाई टू से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, वन बाई टू हो गया, और ये वन अपॉन फोर है साइन टू ए एक्स यहाँ पे हो गया। हाँ, एक चीज मैं उधर बताना भूल गया आपको कि अगर आपके पास कोई भी फंक्शन है एक्स है और आपके पास यहाँ पे कोई कांस्टेंट है, इसका यहाँ Integration करना है, तो यहाँ से कांस्टेंट भी बाहर आ जाएगा, एक्स इंटू डी एक्स ये हो जाएगा। जैसे Differentiation में कांस्टेंट बाहर आ जाता था, यहाँ पे भी कांस्टेंट बाहर आ जाएगा। ओके, इसी बेसिस पे ये हुआ है, तो इसको भी आप कर लोगे। ओके, इसी में आगे बढ़ते हैं, इसमें आगे और कुछ है क्या, नहीं, आगे देखते हैं हम। आगे इस तरीके से अगर आपको कॉस स्क्वायर एक्स दे दिया तो कॉस यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं कि भैया हमने अभी देखा था कि जो कॉस स्क्वायर एक्स होता है इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, one plus cos two x by two लिख सकता हूँ। तो स्क्वायर में ना डील करके हम पावर वन में डील करेंगे और one plus cos two x upon ये हो गया वन बाई टू, इसे यहाँ से बाहर हो जाएगा। जब आप इंटीग्रेट करोगे तो पिछली बार की तरह one by two x plus one upon four a sine two x हो जाएगा। मतलब कॉस स्क्वायर ए एक्स और साइन स्क्वायर ए एक्स वाले में देखिए सिर्फ साइन का डिफरेंस है, ठीक है, चलिए, मतलब साइन वाले में हमारे पास क्या आया था, यहाँ पे माइनस वन अपॉन माइनस आया था और यहाँ पे प्लस आ जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ही माइनस प्लस का डिफरेंस है सिर्फ उसमें। ठीक है भाई, तो ये भी आपको समझ में आ गया है। और कुछ हम इंपॉर्टेंट रूल्स देखते हैं। हाँ, अगर आपके पास वन अपॉन एक्स है, ठीक है, अगर आपके पास वन अपॉन ए एक्स है, मतलब कैसा टर्म हमारे पास है यहाँ पे, वन अपॉन एक्स की पावर वन है, इसका मुझे differentiation करना है, तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, एल एन एक्स आएगी। इसकी वैल्यू क्या आएगी, एल एन एक्स यहाँ पे आएगी। ठीक है भाई, यहाँ पे एल एन एक्स आ जाएगा। ये एल एन क्या है, नेचुरल लॉग है। ओके, लॉग जो हम पढ़ते हैं उसका बेस क्या होता है, टेन होता है, इसका बेस क्या होता है, एक्सपोनेंशियल होता है। ओके, तो यहाँ पे नेचुरल लॉग आएगा, एल एन एक्स आएगा। तो यहाँ पे अभी हमने क्या देखा कि भैया ठीक है, अगर मेरे पास वन अपॉन एक्स है इंटू डी एक्स है तो ये क्या हो जाएगा मेरे पास, एल एन एक्स हो जाएगा। लेकिन अगर हमारे पास कुछ ऐसा, इसको आप फर्स्ट ऑर्डर में भी पढ़ते हो कि one upon x into d x L N x होता है और वहां से फर्स्ट ऑर्डर के लिए हम चीजें डिफाइन करते हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अगर मान लीजिए मैं बोलूँ कि one upon x to the power n है कोई, इसको आप डिफ्रेंशिएट करिए, तो इसको हम कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे, या फिर मान लीजिए आपको दे दिया कि भैया ये वन अपॉन एक्स क्यूब है, इसका आप differentiation करिए, इसका आप Integration करिए, तो इसका Integration कैसे करेंगे, तो इसका Integration यहाँ पे देखिए सिर्फ वन अपॉन एक्स, एक्स की पावर वन है तो उसका आंसर आएगा एल एन एक्स। अगर आपको ऐसा कोई फंक्शन दिया है तो आप इसको कन्वर्ट करेंगे, कन्वर्ट किसमें करेंगे, ये वन अपॉन एक्स क्यूब है, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, x to the power minus three, भाई ऊपर जाएगा तो ये पावर माइनस थ्री में हो जाएगा। ओके, ये लिख सकता हूं मैं, तो इस फंक्शन को मैं ऐसे लिख सकता हूं x to the power minus three into d x में लिख सकता हूं। ओके, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा कि अब देखिए ये x to the power n type से फंक्शन मेरे पास हो गया है, जहां पे n की वैल्यू क्या है, माइनस थ्री है, जहां x की वैल्यू क्या है, माइनस थ्री है। तो इसका Integration क्या आता है यहाँ पे, इसका Integration क्या आता है हमारे पास, इसका Integration आता है x to the power, sorry x to the power n plus one divided by n plus one आता है। तो यहाँ पे आइए भाई, x to the power n की वैल्यू क्या है, minus three plus one divided by minus three plus one. तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x to the power, ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x to the power minus two हो जाएगा और नीचे भी क्या हो जाएगा, माइनस टू यहाँ पे हो जाएगा। तो इसका कुल मिलाकर Integration क्या होगा, इसको माइनस वन अपॉन टू आप बाहर रखिए और ये क्या बना, x to the power minus two, या फिर इसको आप रखिए माइनस वन अपॉन टू और ये one upon x square. Okay, ये ऐसे हमारे पास कुछ आएगा, या फिर इसी को सिंपल में minus one upon two x square इसका Integration आएगा। तो अगर x की पावर n आपको डिनोमिनेटर में दिया है तो उसके लिए आप उसको ऊपर ले जाकर पावर को माइनस में कन्वर्ट कर लीजिए और n x n minus one लगा दीजिए, तो यहां से इसका Integration हो जाएगा। ओके, और देखते हैं हम, बाकी यहाँ पे देखिए, अगर आपको e to the power x का Integration दिया है तो Integration भी इसका e to the power x ही आता है। एक्सपोनेंशियल टर्म का differentiation भी वही आएगा, Integration भी यही आएगा। अगर आपको कोई ऐसा टर्म दे दिया e to the power a x दे दिया है, ठीक है, अगर आपको e to the power a x दे दिया है तो यहाँ पे भी क्या करना है, हमें सीधा कांस्टेंट को रखना है नीचे, ओके, कांस्टेंट को नीचे रखना और e to the power x को e to the power x ही रख देना। Differentiation में ये कांस्टेंट बाहर आता था, यहाँ पे कांस्टेंट को डिवाइड कर देना। ओके, ये तो जनरल जो हम कैलकुलेशंस में यूज करेंगे। जब हम आगे बढ़ेंगे कहीं, जैसे पर्टर्बेशन, वेरिएशन, ओके, या फिर हार्मोनिक ऑसिलेटर में, तो हमारे पास कुछ कॉम्प्लेक्स फंक्शंस जो हैं उनकी जरूरत पड़ेगी। कॉम्प्लेक्स फंक्शंस जो थोड़े कॉम्प्लिकेटेड हैं, ओके, कॉम्प्लेक्स तो mathematics में हो जाता है इमेजिनरी नंबर, तो यहाँ पे जो थोड़े कॉम्प्लिकेटेड हैं उनके लिए Integration की आपको जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे मैंने कुछ फॉर्मूले लिख रखे हैं, आप इसको रख लीजिए, इसका एज इट इज यूज हम प्रॉब्लम्स में करेंगे। तो यहाँ पे क्या है भाई, पहला पहला आप Integration देखिए कि अगर आपको यहाँ पे दो फंक्शंस का प्रोडक्ट है, ये x की पावर n है और दिया है साथ में exponential minus a x d x, तो इस तरीके के फंक्शंस हमें मिलेंगे, इस तरीके के फंक्शंस मिलेंगे। तो इनका Integration कैसे होगा, तो इनका Integration डायरेक्ट आ जाएगा n factorial divided by a to the power n plus one. और n फैक्टोरियल आपको पता है, अगर मुझे फोर फैक्टोरियल की वैल्यू चाहिए तो क्या हो जाएगा, ये four into three into two into one, मतलब उससे जितने भी नीचे छोटे वैल्यू है सबका मल्टीप्लीकेशन कर दीजिए। अगर आप फाइव फैक्टोरियल की वैल्यू कहेंगे तो क्या हो जाएगा, five into four into three into two into one, तो ये फैक्टोरियल होता है। तो यहाँ पे जो भी x की power n exponential minus x d x है तो वो क्या हो जाएगा, n factorial a to the power n plus one. यहाँ पे अगर लिमिट भी ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे जीरो से इन्फिनिटी है, यहाँ पे भी जीरो से इन्फिनिटी। अगर सिर्फ exponential x into d x की आपको वैल्यू दी हुई है माइनस एक्स की, तो इसका Integration आ जाएगा सीधा वन बाई ए। इसका Integration की वैल्यू क्या हो जाएगी, सीधी वन बाई ए की वैल्यू हो जाएगी, जो कांस्टेंट है वो रेसिप्रोकल में आ जाएगा, लेकिन लिमिट क्या है, zero to infinity exponential minus x into d x. नीचे देखिए सेम फंक्शन है, एक्सपोनेंशियल माइनस ए एक्स है और आपको सिर्फ x की एक पावर दिया है, ठीक है, सिर्फ x की एक पावर दिया है, तो इसको आप इससे भी सॉल्व कर सकते हैं, x to the power n exponential minus d x upon वाले से n फैक्टोरियल ये आ जाएगा, या फिर अगर सिर्फ आपके पास ये फंक्शन है तो आपके पास सीधा ये आंसर आ जाएगा one upon a square, one upon a square यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा इसका। और आगे हम बढ़ते हैं, और आगे बढ़ते हैं तो आगे और भी फंक्शन है मेरे पास। अगर देखिए, अगर आपके पास कोई फंक्शन आया exponential minus a x square का इंटू डी एक्स और लिमिट है zero to infinity, okay, zero to infinity है, तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, सीधी one upon two root pi by a, इसकी डायरेक्ट वैल्यू आ जाएगी, आप लिख के रख लेना। और यहाँ पे अगर यही सेम फंक्शन है और आपको इन्फिनिटी और वैल्यू दे दिया, देखिए यहाँ पे लिमिट है जीरो टू इन्फिनिटी, यहाँ पे वैल्यू है minus infinity to infinity limit है, ओके, तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, रूट पाई बाई ए, मतलब इसका टू टाइम्स, ओके। क्यों? क्योंकि यहाँ पे भाई माइनस इन्फिनिटी से जीरो और जीरो से इन्फिनिटी, तो यहाँ पे लिमिट जो है डबल है, ओके, तो इसकी वैल्यू भी क्या हो जाएगी, इसके डबल हो जाएगी, रूट पाई बाई ए आ जाएगी। अगर आपके पास, हमारे पास यही माइनस ए एक्स स्क्वायर में एक्स मल्टीप्लाई कर दे और उसका हमसे Integration पूछे जीरो टू इन्फिनिटी लिमिट के बीच में, तो इसका Integration आएगा वन अपॉन टू ए।
यहाँ पे देखिए अगर एक्स स्क्वायर लगा दे और एक्सपोनेंशियल माइनस एक्स स्क्वायर बोल दे, ये आपको हार्मोनिक ऑसिलेटर में ऐसे फंक्शंस मिलेंगे। और आपको लिमिट दे दे जीरो टू इन्फिनिटी, अगर इसका Integration करना है इसकी वैल्यू क्या आएगी, one upon four root pi by a cube इसकी वैल्यू आएगी, ठीक है। इसका यूज पर्टर्बेशन वेरिएशन में भी होगा। बाकी अगर आपको सेम फंक्शन है और इस यहाँ पे आपको दे दिया है, यहाँ पे आपको दे दिया limit minus infinity to infinity, तो यहाँ पे भी लिमिट देखिए डबल किया, देखिएगा यहाँ पे एक लिमिट है मेरे पास जीरो टू इन्फिनिटी है और एक लिमिट है मेरे पास minus infinity to infinity. Okay, तो इन दोनों में क्या है रिलेशन क्या है, तो देखिए जीरो से इन्फिनिटी है, यहाँ पे माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी है। तो माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी जाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, पहले मैं माइनस इन्फिनिटी से पहुंचूंगा जीरो तक, भाई नेगेटिव इन्फिनिटी से जीरो तक, फिर यहां से मैं आगे जाऊंगा कहां तक, प्लस इन्फिनिटी तक। तो माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी ये हो गया, ठीक है, और जीरो से इन्फिनिटी भाई सेम ही मैग्नीट्यूड तो सेम ही है डिफरेंस का। ओके, तो यहां से जो आंसर आएगा, यहां के आंसर के लिए हमें टू से मल्टीप्लाई कर देना होगा, क्योंकि माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी उसका ट्वाइस होगा। ओके, तो यहाँ पे यही है भाई हमारे पास कि अगर मेरे पास जीरो से इन्फिनिटी के लिए हमारे पास आंसर ये आया है one upon four root pi by a cube, तो यहाँ पे हमारे पास माइनस इन्फिनिटी से, से इन्फिनिटी के लिए यहाँ पे हमारे पास इसका टू टाइम्स हो जाएगा, तो one upon two root pi by a cube. Okay, तो ये सारे जो अभी कॉम्प्लिकेटेड वाले हमने देखे इसका यूज होगा, जो शुरू में हमने देखे इजी वाले उनका भी यूज होगा, तो आप इनको एक बार रख लीजिएगा, ठीक है, लिख लीजिएगा, इनको आप ध्यान दे लीजिएगा, अगर याद कर सकते हैं तो आप याद कर लीजिएगा। ओके, हो सकता है आपको एग्जाम में देगा, कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम देगा, नहीं तो जब आप पढ़ते रहेंगे तो उस समय आपको काम देगा, ठीक है। तो ये थे कुछ मैथमेटिकल रूल्स जो हमारे लिए जरूरी थे। ओके, होप आपको ये सारे आप नोट कर लोगे और इसको ध्यान रखना। बाकी हम जो है अब शुरू करने वाले हैं भाई प्रॉपर वेव फंक्शन के बारे में हम पढ़ेंगे, फिर हम ऑपरेटर के बारे में पढ़ेंगे, तो वो आपको नेक्स्ट लेक्चर में मिलेगा। तो अभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।